विद्यार्थियों नमस्कार। Pariksha Manthan Official YouTube channel पर आप सबका स्वागत है। आप मेरे लेक्चर को बहुत पसंद कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपकी जो भी टिप्पणियां आ रही हैं बहुत अच्छी आ रही हैं और आप सब सुन करके सफल हों, यही मेरी शुभकामनाएं भी हैं। चलिए हम लोग आगे नए अध्याय पे आते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का धार्मिक आंदोलन। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का धार्मिक आंदोलन, ये टॉपिक है। वैदिक काल के बाद इसी टॉपिक का अध्ययन किया जाता है और परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। आप देखेंगे कि जीएस में लगभग लगभग हर वर्ष एक प्रश्न इस टॉपिक से अवश्य आ जाता है। और सबसे पहले हम आपको छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जब जो धार्मिक आंदोलन की पृष्ठभूमि निर्मित हुई वो बताते हैं। देखिए, छठी शताब्दी ईसा पूर्व में मध्य गंगा घाटी में ही अगर आप देखें तो बासठ से अधिक चिंतक अपने अपने विचार लेकर के आते हैं। अब इन चिंतकों में महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध ही सर्वाधिक लोकप्रिय होते हैं। प्रश्न आता है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में रूढ़वादी ब्राह्मण धर्म के विरोध में इन चिंतनों, चिंतनों का उदय होता है, क्या कारण थे? तो सीधी सी बात है कि इसके लिए कई कारण उत्तरदायी थे। अगर हम सामाजिक दृष्टि से देखें तो आप देखेंगे कि वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल के अंत तक आते आते वर्ण व्यवस्था कठोर हो गई थी।
वर्ण व्यवस्था कठोर एवं जन्ममूलक हो गई। धर्म शास्त्रों में कठोर एवं जन्ममूलक वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता है। एक तो ये चीज। दूसरी चीज ये है कि वर्ण विरुद्ध कार्य करने वालों को दंड का विधान किया गया कि जो अपने अपने वर्ण के विरुद्ध कार्य करेंगे उन्हें दंड दिया जाए। ये भी धर्मशास्त्रों में कहा गया। तीसरी चीज यह है कि धर्मशास्त्रों में महाजनी व्यवसाय, मुनाफे वाले व्यवसाय, मुनाफाखोरी आदि की निंदा की गई। तो ये सारी सामाजिक समस्याएं थीं जिनके कारण ब्राह्मण धर्म के विरोध में आवाज उठने लगी और एक नई विचारधारा की मांग उठ गई। दूसरी चीज, अगर हम धार्मिक कारण देखते हैं तो लास्ट लेक्चर में हमने बताया था कि उत्तर वैदिक काल में यज्ञ बहुत जटिल हो गए थे। यज्ञों में अधिक समय लगने लगा था, यज्ञों में धन भी बहुत खर्च होने लगा था, यानी यज्ञ समय साध्य और व्यय साध्य हो गए। तीसरी चीज, बिना ब्राह्मण के आप यज्ञ भी नहीं कर सकते, उनको दान दक्षिणा बहुत देना होगा, ये भी एक समस्या आ गई थी। और स्वयं करेंगे तो उसके लिए भी आपको भयभीत कर दिया गया कि अगर मंत्रोच्चारण में कोई भी साधारण त्रुटि होती है तो उसके भयंकर परिणाम होंगे। तो ये यज्ञ की जटिलता बढ़ गई थी। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि यज्ञों में पशु बलि का विधान था। देखिए, यज्ञों में किस चीज का विधान था? पशु बलि का, यानी हिंसा हो रही, पशु हिंसा हो रही है। तो पशु हिंसा तो वैसे भी अपने आप में एक निंदनीय कार्य है। और दूसरी तरफ छठी शताब्दी ईसा पूर्व को अगर देखा जाए तो ये अर्थव्यवस्था का एक नया प्रतिरूप इस समय आने लगा था। कृषि अर्थव्यवस्था महत्वपूर्ण होने लगी थी। अब कृषि अर्थव्यवस्था जब महत्वपूर्ण होगी तो सीधी सी बात है कि कृषि में पशुओं की अधिकाधिक आवश्यकता होती है और ऐसे में पशुओं की सुरक्षा अब अहम हो गई, महत्वपूर्ण हो गई। तो एक तरफ समाज में पशुओं की सुरक्षा पर बल दिया जा रहा है और दूसरी तरफ पशु यज्ञों में पशु बलि का हो रही है, तो अब यज्ञों का विरोध होगा और यज्ञ का विकल्प ढूंढा जाएगा। उसी विकल्प के रूप में फिर आप देखेंगे कि महावीर और महात्मा बुद्ध अपने अपने विचार लेकर के आते हैं। तो ये धार्मिक कारण भी देखा जा सकता है।
फिर आप देखेंगे कि इसके लिए आर्थिक कारण भी उत्तरदायी थे धार्मिक आंदोलन के लिए या जैन धर्म के उदय के लिए, जैन बौद्ध धर्म के उदय के लिए आर्थिक कारण भी उत्तरदायी थे। आर्थिक कारण अगर आप देखें तो चूंकि इस काल में कृषि महत्वपूर्ण हो गई, लौह तकनीक पर आधारित नवीन कृषि पद्धति शुरू हुई, यानी कृषि उपकरण के रूप में लोहे का प्रयोग, हल का फाल अब लोहे का बनने लगा, गहरी जुताई हुई, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण हुआ, उत्पादन बढ़ गया, अधिशेष उत्पादन होने लगा, रोपाई पद्धति धान की शुरू हो गई, अधिशेष उत्पादन होने लगा। तो कृषि के क्षेत्र में जब अधिशेष उत्पादन होने लगा तो सीधी सी बात है कि अब शिल्प व्यवसाय भी बढ़ गए, व्यापार में भी वृद्धि हुई, नए नए सामाजिक वर्गों का विकास हुआ और मुद्रा अर्थव्यवस्था भी शुरू हो गई। इन सब का परिणाम यह हुआ कि कृषि अधिशेष, उद्योग धंधों का विकास, व्यापारिक प्रगति, मुद्रा अर्थव्यवस्था का विकास, इन सब का सीधा सीधा परिणाम यह हुआ कि इस काल में द्वितीय नगरीकरण भी शुरू हो गया। तो द्वितीय नगरीकरण के लिए ये सारे कारक उत्तरदायी थे जो हमने बताया। अब द्वितीय नगरीकरण शुरू हो गया तो भौतिक जीवन या व्यक्तिवाद पर बल दिया जाने लगा, व्यक्ति के सुख की बात करने लगी, की जाने लगी। तो इससे मनुष्य का जो आध्यात्मिक और नैतिक जीवन था वह अस्त व्यस्त होने लगा, लोगों के मन में अशांति व्याप्त हुई। और फिर जब अशांति व्याप्त होती है तो शांति की जरूरत होती है, और इसी समय फिर महावीर स्वामी, बुद्ध, ये सब शांति के विचार लेकर के आए, किस तरह से हमें आध्यात्मिक शांति मिल सकती है, हम अपने जीवन को कैसे नैतिक बना सकते हैं, ये सब सिद्धांत आपको जैन बौद्ध धर्म में मिलेंगे। तो आर्थिक कारणों से ये सारी चीज़ें आ गई और फिर जैन बौद्ध धर्म में महाजनी व्यवसाय, मुनाफाखोरी, विदेशी व्यापार को भी समर्थन मिला और इस कारण से भी इनका विकास हुआ। तो इस तरह से हम देखते हैं कि धार्मिक आंदोलन के लिए सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक कारण जिम्मेदार थे। इन्हीं कारणों से धार्मिक आंदोलन प्रारंभ हुआ और जैन बौद्ध धर्म का उदय होता है। अब छठी शताब्दी ईसा पूर्व के धार्मिक आंदोलन में जैन बौद्ध धर्म ही महत्वपूर्ण है। यद्यप हमने बताया कि बासठ चिंतक अपने अपने विचार लेकर के आए थे, लेकिन लोकप्रिय दो ही हुए, महावीर स्वामी और उनका जैन धर्म, महात्मा बुद्ध और उनका बौद्ध धर्म। तो अब हम लोग शुरू करते हैं जैन धर्म से।
अब जैन धर्म को अगर देखा जाए तो ये जिन शब्द से निर्मित है, जिन, जिन का अर्थ होता है इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने वाला। तो जिन शब्द से जैन अर्थात इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने वाला, यानी जैन धर्म में इंद्रिय नियंत्रण पर बल दिया गया है। ठीक है, इंद्रिय नियंत्रण पर बल दिया गया है, तो जिन से ही ये जैन धर्म निर्मित होता है। अब जैन धर्म के संदर्भ में अगर आप देखें तो जैन धर्म के आदि प्रवर्तक, जैन धर्म के आदि प्रचारक ऋषभ नाथ थे। ऋषभदेव के नाम से भी जाना जाता है। तो ऋषभनाथ या ऋषभदेव ये जैन धर्म के क्या हैं? आदि प्रवर्तक हैं। अब ऋषभनाथ का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। ऋषभनाथ का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में। और जैन धर्म के ये आदि प्रवर्तक थे, आदि प्रचारक थे। ऋग्वेद कितना पुराना है? 1500 ईसा पूर्व। यानी जैन धर्म की प्राचीनता अगर देखा जाए तो वो कितनी होगी? 1500 ईसा पूर्व। यानी जैन धर्म की प्राचीनता ऋग्वैदिक कालीन है, 1500 ईसा पूर्व है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में इसका व्यापक विकास हुआ है। इसको इस नजरिए से आप समझेंगे, ठीक है। यानी छठी शताब्दी ईसा पूर्व से पहले भी जैन धर्म किसी न किसी रूप में बना हुआ था। अब जैन धर्म में कुल 24 तीर्थंकर हुए। तीर्थंकर कौन है? मार्गदर्शक, पथ प्रदर्शक। और अच्छे शब्दों में समझें तो भव सागर से मुक्ति का मार्ग बताने वाले, मोक्ष प्राप्ति का मार्ग बताने वाले जैन आचार्यों को तीर्थंकर कहा गया है। तो समय समय पर इसमें तीर्थंकर हुए, कुल 24 तीर्थंकर हुए। प्रथम तीर्थंकर ऋषभनाथ थे और चूंकि ये प्रथम थे इसलिए जैन धर्म के आदि प्रवर्तक माने गए। एक ये पॉइंट ध्यान में रखेंगे। दूसरी चीज, ये जो 24 तीर्थकर होते हैं इनमें अंतिम जो तीर्थकर हैं यानी 23वें और 24वें, ये तो तेईसवें चौबीसवें तीर्थकर ही ऐतिहासिक पुरुष माने जाते हैं, उनके बारे में ऐतिहासिक जानकारी प्राप्त होती है। अब इनमें तेईसवें और चौबीसवें के बारे में विशेष रूप से आपको जानना होगा। तेईसवें तीर्थकर कौन थे? तो देखिए, जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ थे। ये कौन से जैन धर्म के तीर्थकर थे? तेईसवें, ठीक है। तो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ हैं। अब देखिए, पार्श्वनाथ महावीर स्वामी के 250 वर्ष पहले हुए। इनका जन्म वाराणसी में हुआ। ये इक्ष्वाकु वंश के राजा सुसेन के पुत्र थे। इनका विवाह भी हुआ था। इनकी पत्नी का नाम प्रभावती था। तीस वर्ष के उम्र में इन्होंने घर छोड़ दिया और फिर सम्मेद पर्वत में जा कर के इन्होंने तपस्या की और यहीं तिरासी दिन तपस्या करने के बाद चौरासवें दिन इन्हें ज्ञान की प्राप्ति होती है। अब पार्श्वनाथ ज्ञान प्राप्ति के बाद निग्रंथ संप्रदाय की स्थापना की। यहां से प्रश्न आपको मिलेगा, नोट कर लेंगे। निग्रंथ संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? पार्श्वनाथ ने। ये निग्रंथ संप्रदाय के प्रवर्तक हैं, ये ध्यान में रखिए। अब निग्रंथ संप्रदाय के अंतर्गत पार्श्वनाथ ने चार शिक्षाओं के पालन पर बल दिया। सत्य, अहिंसा, अपरिग्रह, अस्तेय। ये पार्श्वनाथ की चार शिक्षाएं, ये जैन धर्म के तेईसवें तीर्थकर की चार शिक्षाएं हैं। वास्तव में जैन धर्म का ही प्राचीन नाम, जैन धर्म से पहले उसका नाम निग्रंथ संप्रदाय है। प्रश्न यहां से भी बनता है कि जैन धर्म का प्राचीन नाम क्या है? उत्तर क्या देंगे? निग्रंथ संप्रदाय। और निग्रंथ संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? पार्श्वनाथ ने। बिल्कुल क्लियर, ठीक है। अब पार्श्वनाथ ने अपने अनुयायियों को क्या शिक्षा दी? तो चार शिक्षाएं। सत्य जानते हैं, झूठ मत बोलो, सत्य बोलो, प्रिय बोलो, अहिंसा, प्राणी मात्र पर दया कीजिए, किसी जीव की हिंसा ना कीजिए, अपरिग्रह, धन का संचय ना कीजिए, धन से आपकी आसक्ति ना हो, अस्तेय, चोरी ना करें। तो ये चातुर्याम शिक्षा के पालन पर इन्होंने बल दिया। इन्होंने महिलाओं को भी अपना अनुयायी बनाया और पुष्पचूला नामक महिला पार्श्वनाथ के महिला संघ की अध्यक्ष भी थीं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि पार्श्वनाथ ने ये निग्रंथ संप्रदाय स्थापित किया था। महावीर स्वामी के जो माता पिता थे वो भी निग्रंथ संप्रदाय के ही अनुयायी थे। उस समय पार्श्वनाथ नहीं थे, लेकिन उनका निग्रंथ संप्रदाय था। तो महावीर स्वामी के माता पिता के संप्रदाय के अनुयायी थे, निग्रंथ संप्रदाय के। तो ये पार्श्वनाथ से संबंधित कोई प्रश्न आता है तो इनको जानना जरूरी है। अब जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी, ये जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर हैं, ठीक है, अंतिम है ये, और यही जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक हैं। अब यहां आप देखिए, एक तो जैन धर्म के आदि संस्थापक ऋषभदेव हैं, ऋषभनाथ हैं, लेकिन जब बात वास्तविक संस्थापक जिन्होंने जैन धर्म को लोकप्रिय बनाया वो कौन है? वो महावीर स्वामी हैं, इसलिए ये वास्तविक संस्थापक। तो दोनों में अंतर रखना है आपको, आदि प्रचारक कौन था, वास्तविक प्रचारक कौन था, ये अलग-अलग। अब महावीर स्वामी का जीवन परिचय अगर आप देखें तो जीवन परिचय से संबंधित कुछ बिंदुओं को ध्यान में रखना है। हम तिथियां बहुत कम पूछी जाती हैं आईएएस और पीसीएस के एग्जाम में, तो फिर भी जैन ग्रंथों में उल्लेख मिलता है कि 540 अथवा 599 ईसा पूर्व में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। इनका जन्म बिहार में कुंडग्राम नामक स्थान में हुआ था, ठीक है। इनके पिता का नाम सिद्धार्थ था, जो कुंडग्राम के ज्ञात्रिक वंश के राजा थे। कुंडग्राम एक गणराज्य था और यहाँ इनके पिता जो है सिद्धार्थ ज्ञात्रिक वंश के राजा थे। महावीर स्वामी का बचपन का नाम वर्धमान था। इनकी माँ का नाम त्रिशला था। पिता सिद्धार्थ और माँ त्रिशला। त्रिशला का संबंध वैशाली के लिच्छवी वंश से है। वैशाली के लिच्छवी राजा चेटक की पुत्री थी त्रिशला, ठीक है। अब वर्धमान का विवाह यशोदा नामक कन्या से हुई। इनसे एक पुत्री प्रियदर्शना का जन्म हुआ और प्रियदर्शना का विवाह जमाली के साथ हुआ, जो महावीर स्वामी का भांजा भी था। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये इनका कुछ पारिवारिक स्वरूप है। अब महावीर स्वामी तीस वर्ष की उम्र में गृह त्याग किए, घर छोड़ दिए और इन्होंने बारह वर्ष तक कठोर तपस्या की और अंततः बिहार में जंभीर ग्राम, ये स्थान, तो जंभीर ग्राम के निकट एक नदी है रिजुपालिका, ठीक है, तो रिजपालिका नदी के किनारे ही एक साल वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई। कितने वर्ष तपस्या करना पड़ा? बारह। कितने वर्ष में घर छोड़े थे? तीस वर्ष। तो ज्ञान प्राप्ति किस उम्र में हुई? तीस बारह जोड़ दीजिए तो बयालीस वर्ष की उम्र में महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति हो गई। अब ये ज्ञानी हो गए तो इनको आप देखेंगे कि अरहत यानी योग्य कहा गया, जिन इंद्रियों पर विजय प्राप्त करने वाला कहा गया, कैवल कैवलिन कहा गया क्योंकि पूर्ण ज्ञानी हो गए इसलिए कैवलिन, महावीर कहा गया क्योंकि ज्ञान प्राप्ति के लिए इन्होंने अतुल पराक्रम किया और इसलिए ये क्या कहलाए? महावीर कहलाए और इसी नाम से सर्वाधिक लोकप्रिय हुए। यद्यप महावीर स्वामी का एक अन्य नाम अगर देखा जाए तो निग्रंथनाथ पुत्र भी है, और ये नाम इसलिए कि इनके पिता जो है वो निग्रंथ संप्रदाय के अनुयायी थे, राजा भी थे, तो बंधन रहित राजा के पुत्र महावीर स्वामी थे, इसलिए इनको निग्रंथनाथ पुत्र के नाम से भी जाना जाता है। तो इस तरह से आपने देखा कि बयालीस साल की उम्र में महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति हो गई। अब ज्ञान की प्राप्ति होने के बाद महावीर स्वामी अपना प्रथम धर्म उपदेश कहाँ दिया? इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रश्न आ चुका है। तो प्रथम धर्म उपदेश अगर देखा जाए तो इन्होंने राजगृह में दिया। और प्रथम भिक्षु अगर देखा जाए तो प्रथम भिक्षु इन्होंने अपने दामाद जमाल को बनाया। तो जैन धर्म का प्रथम भिक्षु महावीर स्वामी का प्रथम भिक्षु कौन था? जमाली था, जो महावीर स्वामी का दामाद भी था। जहां तक बात प्रथम भिक्षुणी की है तो प्रथम भिक्षुणी चंदना बनी और चंदना जो है चंपा के राजा दधिवाहन की पुत्री थी। तो इस तरह से आप देखेंगे कि प्रथम धर्म उपदेश राजगृह में दिया, प्रथम भिक्षु जमाल, प्रथम भिक्षुणी चंदना बनी। और इन पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है। खासकर प्रथम धर्म उपदेश किस स्थान पे दिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राजगृह बिल्कुल याद कर लीजिए। तो ये इनका प्रथम धर्म उपदेश था। इसके बाद महावीर स्वामी घूम घूम करके तीस वर्षों तक, ज्ञान प्राप्ति के बाद तीस वर्षों तक लगातार अपने धर्म का प्रचार प्रसार करते रहे और जैन धर्म को लोकप्रिय बनाया। तो इसके बाद फिर अगर आप देखें तो आप देखेंगे कि महावीर स्वामी के जो सबसे ज्ञानी शिष्य थे, लोकप्रिय शिष्य थे, उनको गणधर कहा जाता है। गणधर, ठीक है। तो गणधर कौन है? तो वास्तव में महावीर स्वामी का जो जैन संघ था और जैन संघ को अलग-अलग भागों में बांटा गया था, तो 11 ये उनके प्रमुख शिष्य थे जो जैन धर्म की देखभाल करते थे। तो ये महावीर स्वामी के प्रमुख शिष्य थे। अब इन गणधरों के अतिरिक्त भी अगर देखा जाए तो बहुत कामदेव, सूर्यदेव, आनंद, ये महत्वपूर्ण शिष्य थे जिन्होंने जैन धर्म के प्रचार प्रसार में महावीर स्वामी को सहयोग प्रदान किया था। बहत्तर वर्ष की उम्र में बिहार में एक स्थान है पावा, तो पावा में ही महावीर स्वामी की मृत्यु हुई और महावीर स्वामी के बाद इनके ग्यारह गणधरों में से एक जिनका नाम सुधर्मन था, ये जैन संघ के अध्यक्ष बने। यानी महावीर स्वामी की मृत्यु के बाद जैन संघ का अध्यक्ष कौन बनता है, तो आप उत्तर देंगे सुधर्मन। ठीक है, ग्यारह गणधरों में से एक थे, ग्यारह प्रमुख शिष्यों में से एक थे, यही जैन संघ के हेड बनते हैं, प्रमुख बनते हैं। ठीक है, तो इस तरह से बहत्तर वर्ष की उम्र में महावीर स्वामी की मृत्यु कहाँ होती है? पावा। तो इस स्थान को भी ध्यान में रखेंगे। तो जन्म कहाँ होता है, ज्ञान प्राप्ति कहाँ होती है, पहला उपदेश कहाँ देते हैं और कहाँ मृत्यु होती है, तो चार स्थल ये जरूर याद रखेंगे, इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं। महावीर स्वामी के जीवन से संबद्ध स्थल होने के कारण ये जरूर पूछे जाते हैं। तो ये महावीर स्वामी का जीवन परिचय था। अब हम आपको जैन धर्म के सिद्धांतों के बारे में, जैन धर्म की शिक्षाओं के बारे में बताएंगे। ठीक है, अब देखिए, जैन धर्म के अंतर्गत सबसे पहले आपको उनकी शिक्षाओं को जानने से पहले जैन धर्म के सात तत्वों को जानना बहुत जरूरी है। जब तक इन सात तत्वों को, जैन धर्म के सात तत्व, इनको जान लेने से मतलब यही है कि आगे जैन धर्म को समझना आपके लिए बहुत सरल हो जाता है। अब ये सात तत्व क्या थे वो आपको हम समझाते हैं, जिनको आप समझें।
बार बार सुन करके समझें, एक बार में नहीं समझ में आता, दूसरी बार, तीसरी बार, ठीक है, लेकिन समझना बहुत जरूरी है। देखिए, जैन धर्म में पहला तत्व है जीव। जीव क्या है? जिस प्रकार से अन्य धर्मों में आत्मा होती है, वैसे ही जैन धर्म में आत्मा को जीव कहा गया। और दूसरा क्या है? अजीव। अजीव क्या होता है? भौतिक, भौतिक तत्व, ये जड़ होते हैं। अर्थात जीव को जो तत्व बंधन में डालता है, जीव को बंधन में डालने वाले तत्व को क्या कहते हैं? अजीव कहते हैं। तीसरा क्या है? आश्रव। आश्रव क्या होता है? देखिए, एक सपोज ये जीव है स्वतंत्र रूप से, ये संसार है, संसार में ये सब अजीव हैं, भौतिक तत्व हैं, यानी मोह, माया, तृष्णा, आसक्ति, लोभ, क्रोध, अहंकार, ईर्ष्या, ये सब हैं, यही सब संसार में व्याप्त हैं, यही सब आजीव हैं, ठीक। और ये जीव है, ये स्वतंत्र स्थिति में इस समय है, लेकिन जैसे ये जीव संसार में आया, संसार के संपर्क में आया, तो संसार में कौन विद्यमान है? आजीव है, ठीक है। और जैसे जीव आता है, ये आजीव जीव की तरफ क्या करने लगते हैं? प्रवाह करने लगते हैं, इसको बंधन में डालने का प्रयत्न शुरू कर देते हैं। तो जब आजीव का जीव की तरफ प्रवाह होने लगे, इसकी घेराबंदी शुरू कर दे, तो उस अवस्था को क्या बोलते हैं? आश्रव अवस्था। चौथा क्या है? बंध है। बंध क्या होता है? जब आजीव जीव को चारों तरफ से घेर लेते हैं, कर्मफल के कारण ये घिर जाता है जीव, तो जब आजीव जीव को घेर लेते हैं तो उसी अवस्था को बंध, बंधन, बाउंड, कुछ भी कहें, ये अवस्था है। पांचवीं अवस्था संवर अवस्था की है। अब संवर क्या होता है? क्योंकि देखिए जीव बंधन युक्त है, सांसारिक बंधनों में युक्त है। अब इस जीव को मोक्ष चाहिए, निर्वाण चाहिए, ठीक है, मोक्ष या निर्वाण एक ही बात है। क्या करेगा ये जीव? किसी जैन आचार्य, जैन धर्म पढ़ रहे हैं तो जैन आचार्य के पास जाएगा और मोक्ष या निर्वाण का मार्ग पूछेगा। इस जीव को क्या बताया जाएगा कि ठीक है, आप त्रिरत्नों का पालन कीजिए। त्रिरत्न, जैन धर्म में त्रिरत्न, थ्री ज्वेल्स बताए गए हैं जिनके पालन करने से जीव को मोक्ष या निर्वाण की प्राप्ति होती है।
सम्यक श्रद्धा, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, ये है। तो ठीक है, वो त्रिरत्नों को बता दिया गया। अब जैसे ही ये बंधन युक्त जीव त्रिरत्नों का पालन करना शुरू कर देता है तो ये जो आजीव लगातार जीव को घेर रहे हैं, यहाँ एक मोटी दीवार आ गई टकरा करके, अब इधर नहीं जाएंगे, ठीक है, इधर जाना, प्रवाह रुक जाएगा, ठीक है, अब प्रवाह अब इधर ही है। तो त्रिरत्नों के पालन प्रारंभ करते ही आजीव का जीव की तरफ प्रवाह रुक जाता, अब ये नहीं जा पा रहे हैं, ठीक है, कर्म अच्छे हो गए हैं त्रिरत्न का पालन करने से, इसलिए आजीव का प्रवाह रुक जाता है। और इसी अवस्था को क्या बोलते हैं? संवर अवस्था। जब आजीव का जीव की ओर प्रवाह रुकता है तो उस अवस्था को क्या बोलते हैं? संवर अवस्था। छठा निर्जरा, ठीक है। अब निर्जरा क्या होता है? अगर आप नियम पूर्वक त्रिरत्नों का पालन करते हैं, तपस्या आदि करते हैं, तमाम सारे नियमों का पालन करते हैं, तो धीरे धीरे जो जीव के पास पहले से आजीव विद्यमान है, ये धीरे धीरे नष्ट होने लगते हैं। निरंतर त्रिरत्नों के पालन करने से, अन्य नियमों के पालन करने से, जब ये प्रक्रिया शुरू हो जाए, जीव के पास विद्यमान आजीव नष्ट होने लगे, तो वो अवस्था क्या कहलाती है? निर्जरा। और सातवां निर्वाण, और निर्वाण का मतलब मोक्ष, ये निर्वाण की अवस्था होती है। अब आप देखेंगे कि जब जीव के पास विद्यमान आजीव नष्ट हो जाते हैं त्रिरत्नों के पालन करने से, अन्य क्रियाओं से, जब ये आजीव नष्ट हो गए तो जीव पुनः स्वतंत्र हो गया। अब जब स्वतंत्र है तो यही स्थिति क्या है? मोक्ष की है, निर्वाण की है, सांसारिक बंधनों से मुक्त है। तो ये सात तत्व हैं जिनको जीव क्या होता है, आजीव क्या होता है, आश्रव क्या होता है, बंध क्या होता है, समर क्या होता है, निर्जरा क्या होता है और निर्वाण क्या होता है, इसको, इन चीज़ों को समझने की आवश्यकता होती है। इसीलिए हमने सबसे पहले इन्हीं सात तत्वों को बताया, जिससे कि आगे आपको बिल्कुल जैन धर्म समझ में आ जाए। अब देखिए, जैन धर्म का निर्वाण का सिद्धांत क्या है, मोक्ष प्राप्ति का सिद्धांत क्या है, ये आप देखें। देखिए, जैन धर्म में यह बताया गया है कि संसार के सभी जीव अपने कर्मों के अनुसार, कर्म फल के अनुसार विभिन्न योनियों में जन्म लेते हैं। यानी पुनर्जन्म का कारण जैन धर्म में कर्म फल को बताया गया है। कर्म फल जब तक जीव के साथ हैं तब तक तब तक जीव का पुनर्जन्म होगा। और ये कर्म फल क्या है? आजीव है। जो जीव के पास आजीव है वही कर्म फल हैं, ठीक है। और जब तक कर्म फल रहेंगे जीव के पास तब तक जीव का बार-बार जन्म होता रहेगा, उसे निर्वाण की प्राप्ति नहीं होगी। अब आपको पुनर्जन्म ना हो, अर्थात निर्वाण की प्राप्ति, मोक्ष की प्राप्ति हो, तो इसके लिए कर्म फल से विमुक्ति चाहिए। हाँ, कर्म फल से मुक्त होना चाहिए, तब आपको निर्वाण की प्राप्ति होगी। अब कर्म फल से विमुक्ति के लिए जैन धर्म में त्रिरत्न के पालन पर बल दिया गया है कि त्रिरत्नों का पालन कीजिए और जो कर्म फल पहले से हैं, आजीव जो पहले से हैं, वो धीरे धीरे नष्ट हो जाएंगे। तो कर्म फल कैसे विनाश होगा? त्रिरत्नों के पालन करने से। इस चीज पे बल दिया गया है। अब त्रिरत्न क्या है? सम्यक श्रद्धा। देखिए, इसी को सम्यक दर्शन भी बोलते हैं, राइट फेथ। अब राइट फेथ क्या है? वास्तव में जैन तीर्थकरों और उनके बताए गए सिद्धांतों पर पूर्ण विश्वास करना ही सम्यक श्रद्धा या सम्यक दर्शन है, ठीक है। तो इसका पालन करना होगा। दूसरा क्या है? सम्यक ज्ञान, राइट नॉलेज। अब जैन धर्म में राइट नॉलेज क्या है, सम्यक ज्ञान क्या है, ठीक है। तो वास्तव में जीव और अजीव के वास्तविक स्वरूप को जान लेना, जैन सिद्धांतों को जान लेना, यही सम्यक ज्ञान है। और तीसरा सम्यक आचरण। अब सम्यक आचरण या सम्यक चरित्र भी बोले कोई दिक्कत नहीं, सम्यक आचरण सम्यक चरित्र एक ही है, राइट कंडक्ट। अब सम्यक आचरण में क्या करना है कि अच्छे कार्यों को कीजिए लेकिन बुरे कार्यों को त्याग दीजिए। जो हितकारी है उनको आप कीजिए, अर्जित कीजिए, और अहितकारी को वर्जित कर दीजिए। तो यही सम्यक आचरण है। तो इन्हीं के तीनों के पालन करने से जीव कर्म फल से विमुक्त होता है और उसे निर्वाण की प्राप्ति होती है। लेकिन केवल त्रिरत्न ही नहीं, अब सम्यक आचरण के अंतर्गत आप देखेंगे कि जैन धर्म में पंचव्रत के पालन पर, पांच शिक्षाओं के पालन पर बल दिया गया है। अब ये पंचव्रत का भी पालन करना है। पंचव्रत में क्या है? सत्य, झूठ मत बोलिए, सत्य बोलिए, प्रिय बोलिए, अहिंसा, प्राणी मात्र पर दया कीजिए, फिर अपरिग्रह, धन का संचय ना कीजिए, धन से आसक्ति मत कीजिए, अस्तेय, चोरी मत कीजिए, और ब्रह्मचर्य, संयमपूर्ण जीवन जिए। अपना जो जीवन है वो संयमपूर्ण जीवन जीना ही ब्रह्मचर्य है। तो ये पंचव्रत के पालन पर बल दिया गया। अब जरा पंचव्रत पर आप ध्यान दें तो अभी मैंने बताया कि महावीर स्वामी से पहले तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने अपने अनुयायियों को चार शिक्षा के पालन पर बल दिया, और उन चार शिक्षाएं कौन थी? सत्य, अहिंसा, परिग्रह, अस्तेय। यानी महावीर स्वामी ने तो चार शिक्षाएं पार्श्वनाथ से ही ले लिया, तो इन्होंने क्या जोड़ा? तो महावीर स्वामी ने पंचव्रत में केवल एक शिक्षा अपनी तरफ से जोड़ा है, और वो शिक्षा कौन सी है? ब्रह्मचर्य। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रश्न आ चुका है, तुरंत इसको ग्रहण करें कि ब्रह्मचर्य महावीर स्वामी ने जोड़ा, बाकी चार शिक्षाएं पार्श्वनाथ के समय से ही चली आ रही थी। अब यहां एक चीज और ध्यान दीजिए कि ये जो पंचव्रत हैं, ये जो भिक्षु भिक्षुणी जैन धर्म के हैं, भिक्षु भिक्षुणी का मतलब जो गृहस्थ त्याग करके सन्यासी बन गए हैं वो भिक्षु भिक्षुणी हैं, तो उनके लिए ये कठोरता के साथ पंचव्रत का पालन करना पड़ता है, और इसलिए उन्हें यानी भिक्षु भिक्षुणियों के लिए ये पंच महाव्रत जो है, पंचव्रत जो है, पंच महाव्रत हो जाते हैं। तो महाव्रत का मतलब होता है बड़ी कठोरता के साथ पालन करना। लेकिन इन्हीं पांच शिक्षाओं को जब गृहस्थ के लोग पालन करेंगे तो उनके लिए व्यवस्था क्या है? पंच अणुव्रत। ठीक है, अब पंच अणुव्रत का मतलब यह है कि आप अगर गृहस्थ में हैं, गृहस्थ में रहते हुए इन शिक्षाओं को आंशिक रूप से पालन करते हैं तो वो आपके लिए उपयुक्त है। तो पंच महाव्रत क्या है, पंच अणुव्रत क्या है, इस पॉइंट को नोट करेंगे। ठीक है, तो ये त्रिरत्नों के पालन करने से, पंचव्रत के पालन करने से जीव को निर्वाण की प्राप्ति होती है। एक चीज यहां ध्यान में रखेंगे कि जैन धर्म में मृत्यु के बाद निर्वाण की प्राप्ति होती है। ये जो मोक्ष या निर्वाण मिलेगा वो जीवन रहते नहीं मिलेगा, बल्कि मृत्यु के बाद ही इन्हें मोक्ष की प्राप्ति होगी। ठीक है, तो ये महावीर स्वामी के मुख्य सिद्धांत, मुख्य शिक्षाएं त्रिरत्न और पंचव्रत हैं। इसके अतिरिक्त अगर देखा जाए तो जैन धर्म कुछ अन्य सिद्धांतों पर बल देता है। अब जैन धर्म के अन्य सिद्धांत कौन हैं जिन पर बल दिया जाता है, जिनको पालन करने पर बल दिया जाता है? तो पहला सिद्धांत त्रिरत्नों और पंचव्रतों के बाद अन्य सिद्धांतों में पहला यह है कि जैन धर्म निवृत्त मार्गी है। अब यहां निवृत्त मार्ग क्या होता है यह आपको जानने की जरूरत है। देखिए, जो संसार से जुड़े रहते हैं वो प्रवृत्त मार्गी कहलाते हैं, और जो संसार का त्याग करके सतमार्गों पर चलते हैं वही निवृत्त मार्गी हैं। तो निवृत्त मार्ग का मतलब सांसारिक बंधनों से अलग हो जाना। तो जैन धर्म किस पे बल देता है? सांसारिक बंधनों से अलग होना, अच्छे कर्म करना, इस पे बल देता है। फिर दूसरी चीज अगर देखा जाए तो काया क्लेश पर बल। अब काया क्लेश क्या है? काया माने शरीर, क्लेश माने कष्ट, यानी जैन धर्म में शारीरिक कष्ट पर बहुत बल दिया जाता है। अब आप देखिए कि जैन धर्म में भोजन पानी का त्याग कर गर्मी सर्दी सहते हुए तपस्या करना, ये बताया गया। अब भिक्षुओं के लिए ये निर्देश दिया गया कि आप भोजन पानी का त्याग करके सर्दी गर्मी सहते हुए तपस्या कीजिए, जिसे परिसा कहा गया। तो जैन धर्म में परिसा से क्या तात्पर्य है ये आप जान गए। अब दूसरी चीज, जैन धर्म में जो गृहस्थ लोग हैं जिन्हें श्रावक कहा जाता है, उनको भी निर्देश दिया गया है। क्या निर्देश दिया गया? कि अगर आप किसी महान संकट से छुटकारा पाने में असमर्थ हैं तो ऐसी स्थिति में आपको भोजन पानी का त्याग करके प्राणों का अंत कर लेना चाहिए। इसी को जैन धर्म में संलेखना या संथारा कहा गया है। देखिए, संलेखना एवं या संथारा एक ही चीज है। इसमें क्या है कि अगर कोई जैन अनुयायी किसी महान संकट से छुटकारा पाने में असमर्थ है तो वो उसको क्या करना चाहिए? भोजन पानी कर बंद करके अपने प्राणों का अंत कर देना चाहिए। ये जैन धर्म कहता है। तो क्या है? काया क्लेश पर अत्यधिक बल देना। अब आपको लगेगा कि कैसा महान संकट, किस तरह के, सपोज मान लिया अकाल पड़ गया है, अब अनाज की पैदावार नहीं हुई है, अब ऐसी स्थिति में जैन धर्म का अनुयायी है तो अहिंसा, किसी पशु को हत्या करके भोजन कर नहीं सकता, अस्तेय चोरी कर नहीं सकता, तो उसके सामने तमाम इस तरह के संकट आएंगे। तो ऐसे से छुटकारा पाने के लिए इस विधि का उपयोग करना, तो ये क्या है? काया क्लेश पर बल। तो शारीरिक कष्ट पर जैन धर्म बल देता है, इस रूप में ये अतिमार्गी है। तीसरी चीज अनीश्वरवादी। जैन धर्म अनीश्वरवादी है, ये देवता को तो मानते हैं, लेकिन सृष्टि के संचालन में देवताओं का योगदान नहीं मानते हैं। इनके अनुसार यह सृष्टि का संचालन प्राकृतिक नियमों से, शाश्वत नियमों से होता रहता है, इसलिए ये क्या है? अनीश्वरवादी हैं। फिर ये अनेकात्मवादी हैं। अब ये अनेकात्मवाद क्या होता है? वास्तव में जैन धर्म के अनुसार संसार में जितने पदार्थ हैं उतनी आत्माएं, एक नहीं अनंत आत्माएं, अनेक आत्माओं पर ये जैन धर्म विश्वास करता है। यही जैन धर्म का अनेकात्मवाद है। फिर आप देखेंगे कि जैन धर्म कर्म एवं पुनर्जन्म पर विश्वास करता है, अच्छे कर्म करने पर बल देता है। इसका यह मानना है कि भाई अगर अच्छे कर्म नहीं करेंगे तो जीव का बार बार पुनर्जन्म होगा। ब्राह्मण धर्म विरोधी है, तो ब्राह्मण धर्म के यज्ञवाद, वेदवाद, जातिवाद तीनों का ये विरोध करता है। नारी स्वतंत्रता पर बल देता है, क्योंकि जैन धर्म में पुरुषों के साथ साथ नारियों को भी संघ में प्रवेश दिया गया, अनुयायी बनाया गया। इसी तरह जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण सिद्धांत स्यादवाद है। स्यादवाद का संबंध भी किससे है? जैन धर्म में। स्यादवाद वास्तव में जैन धर्म में असत्य भाषण एवं वैचारिक मतभेदों से बचने के लिए स्यादवाद को स्थान दिया गया। अब स्यादवाद में कोई भी आप कथन या शब्द बोलते हैं तो उस शब्द के पहले आप स्याद लगा दें। स्याद का अर्थ होता है शायद। जैसे किसी को आपको बताना है कि आप ज्ञानी हैं, तो ये कहने से पहले आप शायद लगा दीजिए कि शायद आप ज्ञानी हैं। तो इससे क्या है कि आप असत्य भाषण और वैचारिक मतभेदों से बच जाएंगे। ठीक है, तो स्यादवाद का सिद्धांत जो है जैन धर्म में किस लिए है? वैचारिक असत्य भाषण और वैचारिक मतभेदों से बचने के लिए यह स्यादवाद का सिद्धांत लाया गया है।
अब इसी सिद्धांत के अंतर्गत ये माना गया कि ज्यादातर मनुष्य आंशिक ज्ञानी हैं, तो आंशिक ज्ञान को क्या कहा गया है? नय। जैन धर्म में आंशिक ज्ञान को क्या कहा गया? नय। और नय के कारण कोई भी पदार्थ के सात तत्व हो सकते हैं। इस आंशिक ज्ञान के कारण किसी भी पदार्थ के सात तत्व हो सकते हैं और इसीलिए इस सिद्धांत को सप्तभंगी नय कहा जाता है। नय के कारण किसी भी पदार्थ के सात भंग यानी सात तत्व हो सकते हैं, तो इस ये सिद्धांत क्या है? सप्तभंगी नय। तो स्यादवाद के अंतर्गत ही यह सप्तभंगी सिद्धांत लाया गया है और इन दोनों का सीधा संबंध किससे है? जैन धर्म। प्रश्न यही पूछा जाएगा कि स्यादवाद का संबंध किस धर्म से है, सप्तभंगी नय का सिद्धांत किस धर्म में है, तो इसी के अंतर्गत। ठीक है, अब सप्तभंगी नय में कौन कौन सात तत्व है वो आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ना ही कभी उससे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये जैन धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं। अब इसके अतिरिक्त अगर आप देखें जैन धर्म से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु अगर देखें तो पहला बिंदु यह है कि जैन धर्म से, जैन संघ से अलग होने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो जैन संघ से अलग होने वाला प्रथम व्यक्ति अगर आप देखें तो वो महावीर स्वामी का दामाद जमाल था। तो एक पॉइंट ये ध्यान में रखिए कि जैन संघ से अलग होने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? उत्तर होगा जमाल। जमाल कौन था? महावीर स्वामी का दामाद। महावीर स्वामी के ज्ञान प्राप्ति के बारहवें वर्ष में जमाल जो है महावीर स्वामी के सिद्धांत क्रियमाणकृत सिद्धांत से विरोध हो, इस सिद्धांत से इसका विरोध हुआ, यह सिद्धांत से सहमत नहीं था। क्रियमाणकृत का मतलब क्या है कि कार्य प्रारंभ करते ही कार्य पूरा। ये जमाल सहमत नहीं था कि ऐसे कैसे हो सकता है कि कोई कार्य हम प्रारंभ करें और उसे पूरा मान ले। उदाहरण के लिए अगर कोई चोर घर से चोरी करने के लिए निकल निकला और जहां चोरी करने गया वहां लोग जगे हुए थे, वापस चला आया, चोरी किया ही नहीं, लेकिन महावीर स्वामी के अनुसार उसने चोरी की। क्यों? क्रियमाणकृत कार्य प्रारंभ कर दिया था, चोरी करने के लिए निकल चुका था। हाँ, यद्यप उसने चोरी ही नहीं किया फिर भी वो महावीर स्वामी के अनुसार चोर होगा। जमाल इस सिद्धांत से सहमत नहीं था और जमाली क्रियमाणकृत की जगह बहुरतवाद नामक सिद्धांत से सहमत था कि इसकी जगह यह होना चाहिए, बहु माने कार्य, रत माने समाप्त, अर्थात जब कार्य समाप्त हो जाए तो उसे समाप्ति का नाम देना चाहिए। तो यहां से भी प्रश्न बनता है कि जमाल महावीर स्वामी के किस सिद्धांत से अलग हुआ था क्रियमाणकृत, जमाल किस सिद्धांत का समर्थक था? बहुरतवाद। ठीक है, तो यहां से आपको प्रश्न अवश्य मिलता है, तो इसे आपको ध्यान में रखिए। इसके अतिरिक्त आप देखेंगे कि जैन धर्म में विभाजन, ये भी पूछा जाता है। मौर्य काल में जैन धर्म दो संप्रदायों में विभक्त हो गया। पहला श्वेतांबर, इसके प्रवर्तक स्थूलभद्र थे और इसके अनुयायी सफेद वस्त्र धारण करते थे। दूसरे दिगंबर, इसके प्रवर्तक भद्रबाहु थे और दिगंबर संप्रदाय के अनुयायी निर्वस्त्र रहते थे। तो श्वेत वस्त्र धारण करने के कारण श्वेतांबर कहलाए, निर्वस्त्र रहने के कारण दिगंबर कहलाए। तो ये जैन धर्म का मौर्य काल में विभाजन होता है, दो भागों में, दो संप्रदाय में बट गए, श्वेतांबर संप्रदाय और दिगंबर संप्रदाय। ठीक है, कालांतर में इनके उप संप्रदाय भी बन गए। जैसे श्वेतांबर संप्रदाय का एक उप संप्रदाय पुजेरा या डेरावासी। तो पुजेरा डेरावासी अपने ये वास्तव में अपने मंदिर बनाते हैं, तीर्थकरों की मूर्तियां स्थापित करते हैं, उनकी पूजा करते हैं, तो ये मूर्ति पूजक हैं। और दूसरे ढंढिया या स्थानकवासी हैं। ठीक है, ये लोग जो है मूर्ति पूजा नहीं करते बल्कि जैन सिद्धांतों का पालन करते। तो श्वेतांबर के ये दो प्रमुख संप्रदाय। इसी तरह दिगंबर का अगर देखा जाए तो दिगंबर का एक संप्रदाय तेरापंथी है, ये भी मूर्ति पूजक हैं, अपने मंदिर बनाते हैं और तीर्थकरों की पूजा करते हैं। फिर इसी का एक उप संप्रदाय बीस पंथी है, ये लोग भी मूर्ति पूजक हैं, लेकिन ये अपने मंदिरों में तीर्थकरों के साथ साथ स्थानीय देवी देवता भैरव हैं, क्षेत्रपाल हैं, यक्ष यक्षिणी, इनकी भी मूर्तियां स्थापित कर लेते हैं। यापनी संप्रदाय, ये भी दिगंबर से जुड़ा हुआ संप्रदाय है, सिद्धांतों का पालन करते हैं। तो कालांतर में श्वेतांबर के भी उप संप्रदाय बन गए और दिगंबर के भी उप संप्रदाय बन जाते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे कि ये जैन धर्म में विभाजन हुआ, जैन धर्म के संप्रदाय उप संप्रदाय बने, इनसे भी प्रश्न बनते हैं, इनको ध्यान रखेंगे। इसके बाद फिर आप देखेंगे कि जैन संगीतियां, पहली चीज तो संगीत क्या होती है, देखिए इसको समझ लीजिए। किसी भी धर्म की बिखरी हुई परंपराओं को एक जगह संकलित करने के उद्देश्य से जब धर्माचार्यों का सम्मेलन होता है तो इन्हीं धर्माचार्यों के सम्मेलन को संगीत बोलते हैं। ठीक है। अब जैन धर्म से संबंधित दो प्रमुख संगीतियां हैं। प्रथम जैन संगीत का आयोजन मौर्य काल में, यानी चंद्रगुप्त मौर्य के समय में अगर देखा जाए तो पाटलपुत्र में हुआ और इसके अध्यक्ष स्थूलभद्र थे। तो प्रथम जैन संगीत का आयोजन कब हुआ, कहां हुआ, किसकी अध्यक्षता में हुआ, ये आपको ध्यान में रखना है। दूसरी चीज, द्वितीय जैन संगीत का आयोजन अगर देखा जाए तो ये गुप्त काल में भानुगुप्त के समय में वल्लभी, देखिए वल्लभी गुजरात का स्थल है, गुजरात में स्थित है। तो द्वितीय बौद्ध संगीत का आयोजन कहाँ होता है? वल्लभी में होता है। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो बहुत सारे जैन ग्रंथों को अंतिम रूप दिया गया था। ठीक है, तो ये दो जैन संगीतियों का स्थल वगैरह ध्यान में रखेंगे। अब जैन साहित्य अगर देखें तो जैन साहित्य में ऐसा माना जाता है कि प्रारंभ में महावीर स्वामी की शिक्षाएं चौदह पूर्व में संकलित थी। पूर्व शब्द है साहित्य के लिए, लेकिन ये सब विलुप्त हो गए, गायब हो गए। फिर कालांतर में कुछ साहित्य रचे गए। कालांतर में जो साहित्य रचे गए उनमें आगम महत्वपूर्ण है। आगम जैन साहित्य में महत्वपूर्ण, ये आगम का शाब्दिक अर्थ तो सिद्धांत होता है, तो इन इनमें अगर देखा जाए तो जैन सिद्धांतों का संग्रह है। ठीक है, और जैन साहित्य में बड़ा महत्वपूर्ण स्थान आगम का है। तो आगम क्या है? ये जैन धर्म से संबंधित साहित्य है, जैन सिद्धांतों का इसमें संग्रह है। कुछ महत्वपूर्ण ग्रंथों में अगर देखा जाए तो उनमें आचरांग सूत्र, ठीक है, तो आचरांग सूत्र जैन धर्म का ग्रंथ है। क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि इसमें जैन धर्म के भिक्षु भिक्षुणियों के आचरण संबंधी नियम संकलित है। प्रश्न आ चुका है, आचरण संबंधी नियम याद रखना है। तो आचरांग सूत्र में आज भिक्षु भिक्षुणियों के आचरण संबंधी नियमों को संकलित किया गया। इसी तरह भगवती सूत्र है। अब भगवती सूत्र को अगर आप देखें तो इसमें महावीर स्वामी का जीवन परिचय, क्रियाकलाप, तो महावीर स्वामी के जीवन परिचय, उनके क्रियाकलापों का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? भगवती सूत्र में। और इस ग्रंथ में छठी शताब्दी ईसा पूर्व के सोलह महाजनपदों का भी उल्लेख है। तीसरा नायाधम कथा सूत्र, ये भी महत्वपूर्ण ग्रंथ है और इसमें अगर देखा जाए तो महावीर स्वामी की शिक्षाएं संकलित हैं। आपको इसी में त्रिरत्न मिलेगा, इसी में पंचव्रत मिलेगा और ये सारे ग्रंथ जो है अर्धमागधी प्राकृत भाषा में संकलित हैं। किस भाषा में? मगध में प्रचलित प्राकृत भाषा को ही अर्धमागधी भाषा कहा गया है। तो ये जैन साहित्य से संबंधित ग्रंथ हैं, जैन साहित्य हैं, इनको भी ध्यान में रखना है आपको। अब एक प्रश्न आता है कुछ महत्वपूर्ण तीर्थकरों और उनके प्रतीक चिन्हों में। अब जैन धर्म में जो भी महत्वपूर्ण तीर्थंकर हुए और फिर उनके क्या प्रतीक चिन्ह थे, इस पे प्रश्न आ जाता है। यदि जैन धर्म में चौबीस तीर्थंकर हुए तो चौबीसों के अपने अपने प्रतीक चिन्ह हैं। इतना परिश्रम आप मत कीजिए कि सबको रट लें, अनावश्यक हो जाते आपका परिश्रम गलत दिशा में। हाँ, जो महत्वपूर्ण है उनको अवश्य याद रखिए। अब जैसे पहला महत्वपूर्ण है, पहले तीर्थकर ऋषभ देव या ऋषभनाथ ये है, और वृषभ यानी बैल, ये इनका प्रतीक चिन्ह है, इसे याद रखना है। दूसरे अजितनाथ, इनको भी याद रखिए, इनका गज है, ठीक है। तीसरे संभवनाथ, अश्व है, ये प्रतीक है। इसके बाद फिर आप पद्म प्रभु का इनका पद्म यानी कमल, इनका याद रखिए। फिर इसके बाद आप मल्लीनाथ, ये उन्नीसवें तीर्थकर थे, इनको लेकर के थोड़ा सा दिगंबर श्वेतांबर मत में विवाद है। कारण यह कि श्वेतांबर का मानना है कि 24 तीर्थकरों में एक महिला तीर्थकर मल्लीनाथ हुई, जबकि दिगंबरों का मानना है कि सभी पुरुष हुए। तो इसलिए ये विवादित होने के कारण इनको याद रखना है। है कलश इनका प्रतीक है। इसके अतिरिक्त आप फिर अरिष्टनेम को याद रखिए। इसलिए अरिष्टनेम को याद रखना है क्योंकि इन्हें कृष्ण का समकालीन और उनका चचेरा भाई बताया गया है और इसलिए इनको भी याद रखिए। इस रूप में यह भी पूछा जा सकता है कि कृष्ण के समकालीन तीर्थकर कौन थे, कृष्ण से जुड़े हुए तीर्थकर कौन थे, तो अरिष्टनेम इनका प्रतीक शंख है। फिर आप सीधा सीधा तेईसवें और चौबीसवें तीर्थकर का प्रतीक जरूर याद रखिए। पार्श्वनाथ तेईसवें तीर्थकर हैं, इनका सर्प फण यानी सांप का फन इनका प्रतीक है। चौबीसवें तीर्थकर महावीर स्वामी है, सिंह इनका प्रतीक है, शेर इनका प्रतीक है। तो 24 तीर्थकरों में अगर आप ये 8 तीर्थकरों को और उनके प्रतीकों को याद करते हैं तो चाहे एक सीधा पूछे कि महावीर स्वामी का प्रतीक क्या है तो भी उत्तर दे दें। मान लीजिए इनमें से कोई 4 तीर्थकर और 4 प्रतीकों को सुमेल कराने के लिए लाएंगे तब भी आपको इन्हीं में से 4 मिल जाएंगे और इसलिए आपको बाकी याद करने की आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि आज हमने आपको जो है जैन धर्म के बारे में चर्चा की और जैन धर्म में तेईसवें तीर्थकर पार्श्वनाथ के बारे में और महावीर स्वामी के चौबीसवें तीर्थकर महावीर स्वामी के जीवन परिचय, जैन धर्म के सिद्धांतों के बारे में, फिर जैन धर्म से जुड़ी अन्य बातें, उसके संप्रदाय, साहित्य, संगीतियाँ, ये सब की चर्चा की। और आगे छठी शताब्दी ईसा पूर्व के धार्मिक आंदोलन में जैन धर्म के बाद आगे हम आपको बौद्ध धर्म की चर्चा करेंगे, बौद्ध धर्म पढ़ाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना है, पढ़ना है। आपकी कोई जानकारी है तो आप ज़रूर टिप्पणी कर सकते हैं, हम उसको भी उत्तर देंगे सारी चीज़ें।
तो ठीक है, आज जो है हम यहीं अपना लेक्चर समाप्त करते हैं। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। कल हम आपको बौद्ध धर्म का टॉपिक पढ़ाएंगे और कोई अगर आपकी समस्या है तो उसे भी आप जो है बताएं और उसको भी हम दूर करेंगे। धन्यवाद।